आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेश्टन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ यहां पर बात हो रही है अब यह जो हमारे एक्सटर्नल जैनिटेलिया होते हैं यह सम काइटीनिस असेमेट्रिकल स्ट्रक्चर्स होते हैं यह सम काइटीनिस के काइटीनिस एसमेट्रिकल के एसमेट्रिकल स्ट्रक्चर्स होते हैं अब यह जो हमारे एसमेट्रिकल स्ट्रक्चर्स हैं इनमें क्या होता है यह हमारे क्या होते हैं फाउंड होते हैं सराउंडिंग दा मेल गोनोपोर में यह found होते हैं surrounding के surrounding the male gonopore के male gonopore में surrounding मतलब found होते हैं gonopore में और यह कहां present होते हैं add the end of the abdomen के end of the abdomen यह क्या होते हैं present होते हैं अब बात करें हम external genitalia की तो यह three type of इसमें क्या होते हैं three phallomers पाए जाते हैं okay three phallomers या फिर इसको हम बोल सकते हैं क्या male gonopore फाइस के इसको हम बोल सकते हैं male okay gonopore फाइस अब यह हमारे क्या करते हैं consist होते हैं यह सॉरी consistent होते हैं किसके external genitalia के okay यह consistent होते है external genitalia के और यह जो हमारे three हमने बताए कि three phallomers हैं यह कौन-कौन से होते हैं यह राइट and left and lateral okay lateral phallomers होते हैं okay lateral phallomers होते हैं तो यहां पर पूछा है in male cockroaches the external genitalia is represented by यहां पर three phallomers दे रखा है right, left and dorsal यह रौंग है यहां पर three गोनापो five दे रखा हैं यह भी रौंग है option three is three phallomers जो कि right, left and lateral है यह correct answer है and option four भी incorrect है जो कि दे रखा है काईटिन स्यमेट्रिकल स्ट्रक्चर होते हैं so correct answer is option three Classics to 12 से लेके meet IIT जेही means और advanced के level तास million से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलूट करे doubt net app या whatsapp कीजिए अपने doubts 8444 चार्सो पर